Hey guys, welcome back to my channel pooja style corner. आज का जो वीडियो है meesho jewellery haul part 2। Part 1 मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। यदि वो वाला वीडियो आपने नहीं देखा तो लिंक आपको आई बटन में भी मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। तो ये वाला वीडियो देखने के बाद आप वो वाला वीडियो भी ज़रूर चेक कर लें। और इससे पहले मैंने अपना सारा ज्वेलरी कलेक्शन वाला वीडियो आपके साथ शेयर किया है। यदि वो वाला वीडियो भी यदि आपने नहीं देखा तो वो वाला वीडियो भी चेक कर ले, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। तो meesho से मैंने इतनी प्यारी प्यारी ज्वेलरी फर्स्ट वीडियो में भी आपके साथ शेयर की थी और वो भी आपको काफ़ी अच्छी लगी। एंड सेकंड पार्ट में mix oxidise and golden jewellery mix है, तो इस टाइप से मैंने ज्वेलरी मंगवा रखी है और सारे प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है। इस बार meesho की पैकेजिंग भी काफ़ी अच्छी आई है, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट नहीं था जिसे मुझे रिटर्न करना था। तो ये सारी चीज़ें meesho आजकल बहुत अच्छी क्वालिटी में चीज़ें आपको सेंड करने लगा है। तो यदि अभी तक आपने meesho डाउनलोड नहीं किया तो आप जाइए meesho डाउनलोड कीजिए और बहुत ही Affordable प्राइस पे आपको सारी ज्वेलरी, कपड़े, फुटवियर, बैग, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। अभी तो फ़िलहाल मैंने ज्वेलरी, उससे पहले अपने किचन के लिए कुछ सामान मंगवाया था, तो यही सारी कैटेगरी मैंने अभी तक ट्राई की है। बट आने वाले वीडियो में हो सकता है मैं इनका बैग का कलेक्शन या फुटवेयर कलेक्शन भी ज़रूर ट्राई करूँगी। तो यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ज्वेलरी की बात करते हैं और ये पूरे हॉल वीडियो में मेरी फेवरेट है, इसलिए मैं फर्स्ट में वही चीज़ें आपको दिखाती हूँ जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आती है। तो ये इस तरीके से मुझे पैकेजिंग में मिली है, कार्डबोर्ड बॉक्स है ये, प्लास्टिक में नहीं मिला इस बार मुझे ये, बट इसकी क्वालिटी, इसका डिज़ाइन मुझे इतना ज़्यादा सुंदर लगा है। तो इस तरीके से मुझे ये एक नेक पीस मिला है जो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पर्पल और रेड का कॉम्बिनेशन है जो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। और इस तरीके से इसकी आवाज़ आती है जो मुझे ऑक्सीडाइज ज्वेलरी में सबसे ज़्यादा चीज़ पसंद है, वो इस तरीके की छन छन की आवाज़ आती है ना, वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। तो आप देख सकते हैं ये कितना सुंदर नेकलेस है, इसने मेरे पूरे गले को कवर कर लिया है और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगा मुझे। क्वालिटी वाइज, कलर वाइज बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ब्लैक के साथ भी इवन बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और इस तरीके से मैंने रेड लिपस्टिक लगाई है तो पूरी तरीके से मैच हो गया और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। और यदि आप earring नहीं भी पहनना चाहते हैं ना तो ये इसका काम पूरा कर जाएगा, मतलब इसमें आपको ज़रूरत नहीं है कि आप earring भी पहनें, बट इसके साथ फिर भी earring आए हुए हैं जो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं इस टाइप के ये earring है, इसके साथ छोटे छोटे स्टड आते हैं ना तो वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं, क्योंकि फिर ये बहुत ज़्यादा ओवर लग रहा है। तो मैं तो इस नेकलेस के साथ छोटे स्टड पहनूंगी। गाइस मुझे इसका कलर तो काफ़ी पसंद आया, बट इसमें और एक दो कलर थे जिसमें से एक ब्लू था जो मुझे काफ़ी पसंद आ रहा था, बट वो बहुत टाइम से आउट ऑफ स्टॉक हो रहा था और मैंने उसे विश लिस्ट भी करके रखा है वन मंथ से, बट अभी भी वो आउट ऑफ स्टॉक है, अभी भी मुझे वो नहीं मिल रहा है। बट ये तो मुझे इतना ज़्यादा पसंद आया कि यदि वो आउट ऑफ स्टॉक होगा तो मैं एक कलर इसका और मंगवाने वाली हूँ, क्योंकि मुझे ये काफ़ी सुंदर लगा। नेक्स्ट ज्वेलरी की बात करते हैं तो ये बहुत ही सुंदर से ऑक्सीडाइज earring है, jhumke हैं। मुझे इस टाइप के बड़े-बड़े jhumke पहनना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आप लोगों को पता होगा कि पहले वाले वीडियो में मैंने कितने सारे jhumke आपके साथ शेयर किए हैं। मेरे ज्वेलरी कलेक्शन वीडियो को आप ज़रूर चेक करें, आई बटन में लिंक आपको मिल जाएगी। तो इस तरीके के jhumke मुझे मिले हैं, इसमें बहुत सारे कलर थे। पहले मैंने पिंक वाला सिलेक्ट किया था, बट मैंने सोचा कि पिंक मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारी ज्वेलरी है, तो मैं क्यों ना इस टाइप की ब्लू ज्वेलरी ट्राई करूं, ताकि एक ड्रेस है मेरे पास ब्लू कलर का, पाउडर ब्लू कलर का, जो मैंने रिसेंट परचेज़ किया है ट्रेंड से, उसका वीडियो भी आपको आ, मिल जाएगा मेरे चैनल पे। तो उसी से मैच करते हुए ये वाले jhumke मैंने मंगवाए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, क्वालिटी भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मतलब आ, मैं इसमें के हो सकता है कि मैं एक और कलर ट्राई करूं। गाइस देखिए आप कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं और इनकी आवाज़ तो और भी ज़्यादा सुंदर है। ये कलर काफ़ी अच्छा लगा मुझे और जिस तरीके से ये दिख रहे हैं ना कि ये बहुत ही ज़्यादा वेट में होंगे, बट ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड है। मुझे लग भी नहीं रहा कि मैंने इतने बड़े-बड़े jhumke पहन रखे हैं। तो बहुत ही सुंदर सी ये मुझे झुमकियाँ लगी है। यदि आप इसमें के और भी कलर ट्राई करना चाहते हैं तो ज़रूर आप चेक कीजिए meesho को। नेक्स्ट ज्वेलरी की बात करते हैं तो ये मैंने सेट मंगवाए हैं earring के, तो मुझे ये तीन के सेट में रिसीव हुए हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड ये थर्ड जो मैंने स्टार्टिंग में पहन रखे थे। तो फर्स्टली मैं इसकी बात करूंगी क्योंकि इन्हीं को देख के मैंने ये सेट ऑर्डर किया था और ऐसा नहीं है कि ये सेट में आए हैं तो क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ होगा, बिल्कुल भी नहीं। क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग कितनी ज़्यादा सुंदर है। इस तरीके के जो earring होते हैं ना बड़े-बड़े, काफ़ी अच्छे लगते हैं। आपको इसके साथ नेकलेस पहनने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये earring पहनना है और रेडी टू गो। ये फर्स्ट earring है। आ, उसके बाद सेकंड earring की बात करूं तो इस तरीके के राउंड शेप में मुझे ये earring मिले हैं और कोई भी स्टोन आप देख सकते हैं कहीं से भी कुछ भी नहीं निकला है। तो क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने आपको पहन के दिखाए हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं। इस टाइप के जो राउंड earring होते हैं ना आपके चेहरे पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं और मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगे। इस तरीके से यदि आप कोई भी बड़े-बड़े earring पहनते हैं ना, नेकलेस पहनने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इन्हीं से अपना लुक क्रिएट कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगते हैं।
तो ये थर्ड earring है जो पहनने पे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। मतलब मुझे इस टाइप की जो बालियाँ बड़ी बड़ी होती हैं ना, बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगती है। आपके पटियाला सूट के साथ बहुत ही ज़्यादा सुंदर तरीके से ये जाएगी। तो इस टाइप के जो earring होते हैं ना, मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है और मैंने पहले कभी इतने बड़े earring नहीं पहने हैं। ये फर्स्ट टाइम है जो मैंने meesho से ऑर्डर किए और इतने बड़े बड़े earring मिले हैं और मेरे फेस पे ये काफ़ी सुंदर लग रहे हैं यार। मतलब आप बताइए मुझे कि ये वाले earring आपको कैसे लगे, क्योंकि मुझे तो काफ़ी अच्छे लगे हैं और मेरे मैसेजेस आ रहे हैं। नेक्स्ट ज्वेलरी की बात करते हैं तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सी रिंग है जो प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी है। मतलब इसका प्राइस ऐसा नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, बट मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। इस टाइप की जो ज्वेलरी होती है ना, इस लिखी हुई इस टाइप से आप देख सकते हैं, इस पर राधे लिखा हुआ है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। तो आ, मैंने ऑलरेडी पहले वाले वीडियो में आपको दो आ, रिंग दिखाई थी जिसमें आ, दुर्गा जी और गणेश जी के फेस वाली रिंग मैंने मंगवाई थी जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में मुझे मिली थी। और फिर मैंने सोचा चलो एक ये वाली इस टाइप से जो लिखा हुआ है राधे, ये वाली आ, रिंग भी ट्राई करते हैं जो बहुत ही ज़्यादा मतलब उन दोनों से भी अच्छी रिंग ये वाली आई है और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। तो आप meesho पे चेक कीजिए, मतलब आपको बहुत ज़्यादा स्क्रॉल करना होगा तब जाके आपको बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी के और बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट यूनिक पीस मिल जाएंगे। तो और मुझे इस टाइप की जो यूनिक चीज़ें होती ना, मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। इस तरीके से जैसे ये राधे लिखा हुआ है इसमें, और राधा कृष्ण वाली भी रिंग थी वो भी काफ़ी सुंदर है। तो हो सकता है फ्यूचर में मैं और भी रिंग्स मंगवाऊँ, अभी फ़िलहाल तो ये वाली रिंग काफ़ी सुंदर है। नेक्स्ट ज्वेलरी की बात करें तो पूरे हॉल वीडियो में आपने ज़्यादातर चीज़ें देखी होगी, थोड़ी ऑक्सीडाइज और इस टाइप की थी। तो आप देख सकते हैं अब ये वाले earring कितने ज़्यादा प्रिटी है। स्टार्टिंग में आप इंस्टाग्राम पर ये वाले जो earring है ना वन थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड इस टाइप से मिल रहे थे। तो उस टाइम तो मैंने सोचा इतनी मतलब इतनी सी ज्वेलरी के लिए इतना पैसा मैं तो नहीं खर्च कर सकती। बट meesho पे जब मैंने इन्हें देखा और इतने कम प्राइस में मुझे जब ये मिल गए तो मैंने फटाक से इनको मंगवा लिया। और ये रेड कलर में मैंने मंगवाया है, इसमें बहुत सारे कलर अवेलेबल है। येलो कलर भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था बट वो आउट ऑफ स्टॉक था। मतलब meesho पे यदि आपको कोई चीज़ पसंद आती है ना तो आप तुरंत मंगवा लो, अदरवाइज़ वो आउट ऑफ स्टॉक हो जाती है। तो ये earring बहुत ही सुंदर है, देख सकते हैं ये कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। इस टाइप के जो ज्वेलरी, गोल्डन ज्वेलरी मेरे पास बहुत ज़्यादा है। फिलहाल मैं अभी ऑक्सीडाइज ज्वेलरी पे कंसंट्रेट कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास इतनी सारी गोल्डन ज्वेलरी है। मैंने अपने कलेक्शन वीडियो में आपको दिखा दी है कि कितनी सारी मेरे पास गोल्डन ज्वेलरी थी। ऑक्सीडाइज ज्वेलरी मेरे पास बहुत ही कम थी, इसलिए मैं अभी फ़िलहाल जो भी ज्वेलरी मंगवा रही हूँ ज़्यादातर ऑक्सीडाइज है, बट उसमें से ये वाली ज्वेलरी मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगी। और इस टाइप से आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा यहाँ पर फ्लावर बना हुआ है, नीचे बहुत सारे मोती लग मोती लगे हुए हैं, तो काफ़ी सुंदर लगती है। मैंने जो ये earring है अपनी एक अनारकली सूट के लिए मंगवाए हैं, ये काफ़ी सुंदर लगेंगे उसके साथ।
मतलब मैच करते हुए जब आप चीज़ें मंगवाते हो तो वो ज़्यादा यूज़ में आती है। रैंडम अगर हम कोई चीज़ मंगवा लेते हैं तो वो पड़ी रहती है, हम सोचते हैं अच्छा मैं इसके साथ कब पहनूंगी, इसको कब पहनूंगी। तो मैंने इसे मैच करते हुए मंगवाए हैं तो ये काफ़ी सुंदर इयरिंग मुझे लगे। नेक्स्ट ज्वेलरी की बात करते हैं तो इस टाइप की ज्वेलरी मेरे पास पहले कभी नहीं थी, इसलिए मैंने सोचा चलो एक ट्राई तो बनता है। बट थोड़ा सा इस ज्वेलरी ने मुझे डिसअपॉइंट किया है, बट क्वालिटी, मोतियों की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आई है। तो ये ज्वेलरी है, तो आप देख सकते हैं कि ये वाली ज्वेलरी इस तरीके से आ, मोतियों की माला, जो आपकी जो साड़ियाँ होती हैं ना, प्लेन साड़ियाँ, आपको ज़्यादा रेडी नहीं होना है बट फिर भी आपको एक अच्छा लुक क्रिएट करना है तो आप इस टाइप की जो मोतियों की माला होती है ना, लेयर वाली, आप उसे ट्राई कर सकते हो। तो ये नीचे के साइड पे जितने भी मोती लगे ना, इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी सुंदर है ये पीस। बट मुझे इसकी जो डोरी है ना वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से धागा निकला हुआ है, तो मैं डोरी तो इसकी चेंज करवा लूँगी, आपको मार्केट में अलग से डोरी मिल ही जाती है, तो इसलिए मैंने ये वाला पीस रख लिया और प्राइस के अकॉर्डिंग मुझे ये काफ़ी सुंदर लग रहा था, तो मैंने अपनी साड़ी वगैरह पे इसे स्टाइल करने के लिए मंगवाया है। ये काफ़ी सुंदर लगता है। तो आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इस तरीके से जब आपके जो नेक, ब्रॉड नेक होते हैं ना, तो उनके साथ इस टाइप की लेयरिंग अगर आप करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगता है। और इनकी क्वालिटी, मतलब मोतियों की क्वालिटी तो बहुत अच्छी थी, बट बस डोरी मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी। फिर मैंने सोचा चलो प्राइस के अकॉर्डिंग तो चीज़ें अच्छी ही आई है। इनके साथ इस टाइप के छोटे छोटे से इयरिंग भी मुझे मिले हैं, तो ये तो मैं नहीं पहनूंगी, थोड़ा सा मुझे लोकल सा लग रहा है। बट इसके साथ छोटे-छोटे स्टड यदि आप पहनते हैं मोती वाले तो वो काफ़ी सुंदर लगेंगे। तो ये पीस भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसे मैं अपनी साड़ी वगैरह के साथ स्टाइल करूंगी। हो सकता है आगे वाले वीडियोस में आपको स्टाइलिंग वीडियो भी देखने के लिए मिले, क्योंकि आजकल मैं थोड़ा सा अपने चैनल पर थोड़ी सी चीज़ें चेंज कर रही हूँ। मुझे जितना अपने घर को डेकोरेट करना पसंद है उतना खुद को <laughs> डेकोरेट करके रखना पसंद है। तो मुझे मेकअप करना, ज्वेलरी पहनना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हो सकता है मेरे चैनल पर आपको इस आने वाले वीडियोस थोड़े से डिफरेंट देखने के लिए मिले, और मैं स्टाइलिंग वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगी, मेकअप वाले वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो हो सकता है वो वाले वीडियो भी आपको उतने ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे जितने कि मेरे होम डेकोरेशन वाले ट्रैवल वीडियो आपको पसंद आते हैं। तो ये वाली ज्वेलरी अच्छी है। नेक्स्ट ज्वेलरी की बात करें तो इस तरीके से मुझे इसकी पैकेजिंग मिली है कार्डबोर्ड में, जो काफ़ी अच्छा है क्योंकि इससे ज्वेलरी सिक्योर रहती है। तो इस तरीके के बॉक्स में मुझे ये ज्वेलरी मिली है और ये वाला पीस मुझे इतना ज़्यादा सुंदर लगा है। इसकी क्वालिटी, इसके मतलब जो स्टोन है, कुंदन है, बहुत, तो आप देखिए ये कितना ज़्यादा सुंदर है। इस टाइप के जो स्टोन है बहुत ही अच्छी क्वालिटी में मुझे मिले हैं। और आप पीछे की साइड पर देखिए, तो आप इसको <laughs> वर्सेटाइल है ये, आप इसको दोनों साइड से पहन सकते हैं। मतलब अगर आप इस टाइप से पहनना चाहते हैं तो आप इस टाइप से पहन सकते हैं। और मेनली तो ये इसका इस तरीके से लुक आता है। तो मैं आपको पहन के दिखाती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही सुंदर सा नेकलेस है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। मतलब अगर आप आ, कोई बहुत ही हैवी साड़ी वगैरह पहन रहे हैं तो उसके साथ इस टाइप के लाइट वेटेड ज्वेलरी यदि आप कैरी करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है, बहुत ही ज़्यादा क्लासिक लगती है। तो इसके साथ इस तरीके के छोटे छोटे से स्टड आए हैं जो काफ़ी सुंदर लगते हैं। तो आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा प्रिटी लगता है, क्वालिटी इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मतलब अगर आपको इनमें से कोई भी ज्वेलरी मैं सजेस्ट करना चाहूँगी जो वर्सेटाइल हो, आप ज़्यादातर पहन पाओ तो ये वाली ज्वेलरी है। आप आराम से सूट के साथ, साड़ी के साथ, लहंगे के साथ, किसी के साथ भी इसको पहन सकते हैं। इवन ये मैंने जो गाउन पहन रखा है इसके साथ भी ये कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। ये वाली ज्वेलरी आजकल बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पहन रही हूँ, मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। meesho की jewellery quality wise A one, मतलब मुझे पैकेजिंग भी इस बार meesho की बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। इनमें से कोई भी प्रोडक्ट आपको पसंद आता है, लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। कोड meesho पे कोड होते हैं तो सारे कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपने मेरा ज्वेलरी कलेक्शन वाला वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ जाइए और उसे ज़रूर देखिए, क्योंकि मैंने वहाँ पर बहुत ही सुंदर सुंदर सी ज्वेलरी आपके साथ शेयर की है। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ ज्वेलरी लेके रख लेती हूँ, मैं उतने ही इंटरेस्ट के साथ इन्हें पहनती भी हूँ। तो सारे वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे इस तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye.